इस वीडियो में बात करेंगे, एगर इंडेसन बैंक का आकाउंट आप यूज कर रहे हो तो एक साल या दो साल का स्टेट्मेंट कैसे डाउनलोड करते हैं आज इस वीडियो में जानेंगे तो हाई मनानम अमन चोजी मेरे यूट्यूब चैनल अमन इंफो में आपतों का बहुत बस सागत है इस वीडियो में जानेंगे अकाउंट एस्टेट्मेंट एक साल दो साल कैसे निकालते हैं तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है चैनल को सुस्क्राइब करना है और ऐसे दरजन के साथ सेयर करना है क्योंकि और भी लोगों का हेल्प हो जाए इस वीडियो को देखके तो चलो वीडियो को स्टार्ट कर लो सबसे पहले आपको इंडसन बैंक का मुबाइल आप डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने को लोगिन करना है अगर आप लोगिन नहीं कर पाते हो तो इसके पिछला वीडियो मैंने अपलोड किया था इंडसन बैंक का मुबाइल आप कैसे लोगिन करते है आप उस वीडि देगा देन आपका आकाउंट नमबर आपको सामने दिखाई देगा ओके यहां पर लीखा है स्टेटमेंट थी डॉड इस पर आपको cute करना है क्लिक करने के बाद में Aus service request पर जाना है सर्». ग्यर्वेकश्न आकाउंट इस स्टेटमेंट में जाना है account statement पे जाने के बाद में यहाँ पे आपको तीन option मिलेंगे monthly, quarterly और yearly आपको statement साल का चाहिए तो साल का आप minimum 2 साल का निकाल सकते हैं statement आप यहाँ से देख सकते हैं तो आपको yearly पे click करना है जैसे आप yearly पे click कर लिए आपको यहाँ पे date अपना select करना है जो भी आपको date चाहिए suppose that 1 January 2022 से लेके 1 January 2023 तक का पर statement चाहिए तो आपको यहाँ पे select करना है select करने के बाद में आपको यहाँ पे year select करना है year select करेंगे तो भी चलेगा नहीं करेंगे तो भी ठीक है उसके बाद आपको यहाँ पे download पे click करना है next पे click करने के बाद में आपको यहाँ पे PDF डाउनलोड करने का option मिलेगा ठीके आउन नमर मिलेगा कब से कब चाहिए उसका date आपको यहाँ पे दिखाई देगा यहाँ से confirm करना है confirm करो कि आपका statement डाउनलोड हो जाता है ओके ओ ऐसे ही इंडेसन बैंक का दो साल का एक साल का statement डाउनलोड करते हैं वीडियो अच्छा लगाँ लाइक सस्क्राइब सेर यूँकि ऐसे यूनिक वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर आप रोड़ किया जाते है चलना को सस्क्राइब करना ना भूले मिलते हैं इस वीडियो मैं थांक सर वाचिंग इस वीडियो